कुवैत के अंदर निरीक्षण अभियान में तीसरा नंबर आया है, एक तो फाहिल का, एक सुलेबिया इंडस्ट्रियल एरिया का, जहां पे भारी मात्रा में उल्लंघन पकड़े गए। लगातार ये जो निरीक्षण अभी तेज किया गया, जिससे कि कई सारे food delivery वाले, मोटरसाइकिल वाले पकड़े गए, जो कि खादम वाले थे, कई दूसरी एकामा वाले भी थे, लेकिन खादम वाले ज़्यादा पकड़े गए। कई टैक्सी को, कई ट्रक्स को लगातार निरीक्षण किया जा रहा है। कुछ भी उल्लंघन हो वहाँ से सीज़ कर लेते हैं गाड़ियों को। और जो दूसरी वीज़ा वाले अगर वो काम करते हुए मिलते हैं, जिनका एकामा वो नहीं है, चाहे कोई भी काम करते हुए मिलते हैं दूसरा, तो उनको भी पकड़ा जा रहा है लगातार। तीसरा जो जिनका एकामा नहीं है या सिविल आईडी कार्ड नहीं है, उनको भी पकड़ा जा रहा है, छोड़ा नहीं जा रहा है। जिन लोगों का कागजात या फिर जो एकामा वगैरह सब कुछ कंप्लीट है, जहाँ पे काम करते हैं वहीं का है, लेकिन food delivery वाले क्या करते हैं कि अगर ब्रिज के ऊपर से होके मोटरसाइकिल को लेके आते हैं तो वो भी एक बड़ा उल्लंघन है, तो उसमें भी पकड़े जाते हैं, मोटरसाइकिल सीज़ कर लेते हैं। फाहिल और सुलेबिया इंडस्ट्रियल एरिया में जो निरीक्षण अभियान चलाया गया उसमें 640 उल्लंघन पकड़े गए एक ही दिन में। जो लोग बचना चाहते हैं उनको दो बातों का ध्यान रखना है बस। एक तो सिविल आईडी कार्ड जेब में रखना है, जिनके पास सिविल आईडी कार्ड नहीं है वो पासपोर्ट साथ में रखें, जिनके पास दोनों नहीं है वो Kuwait mobile ID application use करें। जिनके पास एकामा नहीं है, एकामा खत्म हो गया अभी और कुवैत में रहना चाहते हैं, काम करना चाहते हैं, तो वो रूम के अंदर बैठें कुछ दिनों तक। जैसे ही तफ्तीश चेकिंग थोड़ी कम हो उसके बाद में काम शुरू करें वापस, जहां भी काम करते हो, चाहे मुकावल के साथ या फिर कंपनी के साथ या फिर खुद का काम हो। क्योंकि अभी कुवैत में कई सारे मंथ के और बाकी है जहां पे निरीक्षण अभियान करना है सड़कों के ऊपर, सभी छः के छः गवर्नरेट्स के अंदर, इसीलिए साथ में सिविल आईडी कार्ड रखें या फिर ध्यान रखें कुछ दिनों तक जो है बिना एकामे वाले लोग बहुत हैं तो उनको पकड़ने का काम चल रहा है। इसलिए जलीब के अंदर स्पेशल निगरानी, जो लोग बिना एकामे वाले हैं या कुछ उल्लंघन होता है ट्रैफिक का, तो वहाँ पे पुलिस को बिठाया गया है, जहाँ से जलीब के अंदर एंटर करते हैं वहाँ पे तो पुलिस लगातार निगरानी जारी रखेगी, कुछ उल्लंघन होता है तो सिर्फ जलीब के लिए। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि कुवैत की नई अपडेट आती है तो हमेशा टाइम से मिल सकें।